नमस्कार साथियों, Rajasthan institute के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत एवं अभिनंदन है। तो दोस्तों आप देख सकते हो आज ही के दिन में ये जो है प्रेस नोट जारी किया गया है अधीनस्थ बोर्ड द्वारा। पशुधन सहायक सीधी भर्ती का एडवर्टाइजमेंट निकाल दिया गया है। तो आप देख सकते हैं पशुधन सहायक Livestock Assistant भर्ती 2022 की विज्ञप्ति जो है जारी हो चुकी है। टोटल 1136 पदों के लिए भर्ती निकाली गई है, जिसमें गैर अनुसूचित क्षेत्र के नौ सौ इक्यासी पद हैं और टीएसपी एरिया के एक सौ पचपन इसमें पद हैं। नॉन टीएसपी के नौ सौ इक्यासी और टीएसपी के एक सौ पचपन इसमें पद हैं। टोटल ग्यारह सौ छत्तीस पदों पर ये ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किया गया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो आवेदन की प्रक्रिया, आप एस एस I D से अपना जो है फॉर्म भर सकते हो या फिर आप ई मित्र वाले के पास जाकर भी भरवा सकते हो या फिर खुद भी आप एस एस I D से फॉर्म भर सकते हो। फ़ीस क्या रहेगी उसके बारे में भी बात करने वाले हैं। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए देखते हैं आवेदन और परीक्षा शुल्क क्या रहेगी। पहला आप यहाँ पर देख सकते हो सामान्य वर्ग और क्रीम लेयर श्रेणी के अन्य पिछड़ा वर्ग मतलब ओबीसी वाले और एमबीसी अति पिछड़ा वर्ग के आवेदकों के लिए साढ़े चार सौ रुपये लगेगी। क्रीम लेयर का मतलब जिनकी जो है माता पिता की आय जो है आठ लाख से ज़्यादा है, तो आठ लाख अधिकतम आय की गई है, तो उससे ज़्यादा जिनकी आय हो जो है क्रीम लेयर श्रेणी के होंगे और साढ़े चार सौ रुपये उनके फॉर्म में जो है फ़ीस लगेगी। उसके बाद यहाँ पर राजस्थान के नॉन क्रीम लेयर के जो पिछड़ा वर्ग मतलब M B C O B C वाले और ई डब्ल्यू एस के जो आवेदक हैं उनके लिए जो है साढ़े तीन सौ रुपये यहाँ पर फ़ीस की गई है। आठ लाख से कम जिनके माता पिता की आय है उनके लिए साढ़े तीन सौ रुपये इसमें फ़ीस लगेगी। समस्त विशेष योग्यजन का मतलब होता है फिजिकली हैंडीकैप्ड, विकलांग वगैरह। और जो है यहाँ पर अनुसूचित जाति <clears throat> एस सी वाले और अनुसूचित जनजाति एस टी वाले उनके लिए जो है यहाँ पर ढाई सौ रुपये फ़ीस लगेगी। और यहाँ पर जो है ऐसे अभ्यर्थी जिनके परिवार की वार्षिक आय ढाई लाख से कम है उनके लिए मात्र ढाई सौ रुपये यहाँ पर लगेंगे। जिनके परिवार की आय ढाई लाख से कम है, चाहे वो कोई भी श्रेणी के हों, चाहे अनुसूचित जाति के हों और जनजाति के हों या फिर एमबीसी के हों, सभी वर्ग के अभ्यर्थियों के लिए ये नियम है। यहाँ पर आप देख सकते हो जिनके माता पिता की आय ढाई लाख से कम है उनके लिए ढाई सौ रुपये यहाँ पर लगने वाले हैं फॉर्म में। प्रवेश पत्र आपका यथा समय जारी किया जाएगा और परीक्षा की तिथि जो है चार जून इसमें बताई गई है। यहाँ पर ये जो है पदों का वर्गीकरण किया गया है कि सामान्य में पुरुषों के लिए कितने पोस्ट हैं, महिलाओं के लिए कितने, पूरे यहाँ पर आप विवरण देख सकते हो। सामान्य पुरुष के जनरल में जो है दो सौ पैंतालीस सीट हैं, महिलाओं की सत्तर हैं, विधवाओं की अट्ठाईस हैं और परित्यक्ता की सात हैं। अनुसूचित जाति में इसी प्रकार पद आप देख सकते हो, पुरुषों के लिए एक सौ छः पद हैं, महिलाओं के लिए तीस पद हैं, विधवाओं के लिए बारह पद हैं और परित्यक्ताओं के लिए तीन पद हैं। अनुसूचित जनजाति में आप देखोगे तो यहाँ पर सामान्य मतलब पुरुष के लिए अस्सी पद हैं, महिलाओं के लिए यहाँ पर तेईस हैं और विधवाओं के लिए नौ हैं, परित्यक्ता के लिए दो हैं। उसी प्रकार यहाँ पर अन्य पिछड़ा वर्ग ओबीसी की बात करें तो इनके लिए जो है यहाँ पर एक सौ चालीस पुरुषों के लिए, चालीस महिलाओं के लिए, सोलह विधवा के लिए, परित्यक्ता के लिए तीन पद हैं।
अति पिछड़ा वर्ग एमबीसी की बात करें तो पुरुषों के लिए तैंतीस पद, महिलाओं के लिए दस पद और विधवाओं के लिए चार और परित्यक्ता के लिए यहाँ पर कोई पद नहीं है। आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग ईडब्ल्यूएस की बात करूँ तो पुरुषों के लिए सड़सठ, महिलाओं के लिए उन्नीस, विधवाओं के लिए आठ और परित्यक्ता के लिए एक। उसी प्रकार बारह जिले में जो शहरिया जनजाति है, आदिम जनजाति, उसमें पुरुषों के लिए अठारह हैं, महिलाओं के लिए छः पद और विधवा के लिए केवल एक पद है। टोटल बारह जिले की शहरिया जाति के लिए इक्कीस पद हैं, जिनमें पंद्रह पुरुष, पाँच महिला और एक विधवा के लिए है। ये बैकलॉग के शामिल हैं इसमें। बैकलॉग का मतलब पिछली भर्ती में जो खाली रह गए थे वो पोस्ट इसमें शामिल की गई है। क्षैतिज आरक्षण यहाँ पर आप देख सकते हो, ये एल बी के लिए सैंतीस है, विशेष योग्य जन पी एच वालों, एच एच वालों के लिए जो है यहाँ पर सैंतीस, O L D W A V के लिए जो है इकतालीस पद, विभागीय कर्मचारियों के लिए जो पशुधन सहायक में पहले से ही कार्य कर रहे हैं कुछ और छोटे पदों पर, उनके लिए छियानवे पोस्ट हैं, भूतपूर्व सैनिकों के लिए एक सौ बीस, उत्कृष्ट खिलाड़ियों के लिए उन्नीस पद हैं और बैकलॉग के सड़सठ पद भी दिव्यांगजन मतलब विकलांगों के लिए यहाँ पर शामिल हैं। अनुसूचित क्षेत्र के पदों की बात करें तो यहाँ पर टोटल एक सौ पचपन है, जिनमें सामान्य पुरुषों के छप्पन, महिलाओं के सोलह और विधवाओं के छः, परित्यक्ता के लिए एक। सामान्य की बात करूँ मैं अनुसूचित जाति में एससी में जो है टीएसपी एरिया में सामान्य में पाँच, महिलाओं के लिए दो पद हैं। अनुसूचित जनता के लिए जन अनुसूचित जनजाति के लिए जो यहाँ पर सामान्य पुरुषों के लिए उनचास पद, महिलाओं के लिए चौदह, विधवा के लिए पाँच और परित्यक्ता के लिए जो है एक पद है। ये यहाँ पर पदों का वर्गीकरण आपको दिखाया गया। क्षैतिज वर्गीकरण में आप देख सकते हो एलबी के लिए पाँच, विशेष योग्यजन पाँच, O L D W A V के लिए आठ, विभागीय कर्मचारियों के लिए पंद्रह, उन्नीस भूतपूर्व सैनिक, उत्कृष्ट खिलाड़ी के लिए नौ पद हैं। दिव्यांगजनों के लिए टोटल बारह पद हैं। अब यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ, <clears throat> यहाँ पर आप देख सकते हो आपको जो है महिलाओं के लिए आरक्षण का इसमें सब कुछ बताया गया है। तो यहाँ पर जो है आपको आय प्रमाण पत्र बनवा लेना है अपना। आय प्रमाण पत्र बनवाने के बाद जो है आपको अपना जाति प्रमाण पत्र बनवाना है, मूल निवास वगैरह आपके पास पुराना हो तो वो भी चल जाता है। तो यहाँ पर जो है एमबीसी के लिए यहाँ पर पाँच परसेंट का आरक्षण इसमें दिया गया है और ईडब्ल्यूएस के लिए दस परसेंट का आरक्षण इसमें दिया गया है। भूतपूर्व सैनिकों के लिए भी यहाँ पर साढ़े बारह परसेंट यहाँ पर आरक्षण दिया गया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो जो आर्मी या अन्य नेवी एयरफोर्स में है उनके लिए साढ़े बारह परसेंट है, अर्थात उनकी जो कट ऑफ है वो अलग बनेगी। तो यहाँ पर साढ़े बारह परसेंट उनके लिए यहाँ पर रिजर्वेशन। उत्कृष्ट खिलाड़ियों के लिए दो परसेंट यहाँ पर रिजर्वेशन दिया गया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दो परसेंट जो है कोई स्पोर्ट्स से जो रिलेटेड है, जिनके पास सर्टिफिकेट है, चाहे स्टेट हो नेशनल हो, सभी के लिए, लेकिन उनमें हाईएस्ट जो सर्टिफिकेट रहेगा उनके लिए जो यहाँ पर जॉब मिलने वाली है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कौन कौन से खेलों के लिए यहाँ पर जो है छूट दी गई है दो परसेंट। तो ये यहाँ पर देख सकते हो, अंतर्राष्ट्रीय खेल हो चाहे टूर्नामेंट या चैंपियनशिप का खेल हो, जिसमें उसने अपने देश में जो है मेडल जीते हों। और यहाँ पर दिव्यांगजनों के लिए यहाँ पर सब कुछ बताया गया, चार परसेंट का आरक्षण उनके लिए यहाँ पर दिया गया है दिव्यांगजनों के लिए।
अब यहाँ पर मैं बात करता हूँ अनुसूचित क्षेत्र के अभ्यर्थियों के लिए कुछ विशेष निर्देश दिए गए जिनको आप वीडियो को पॉज करके इनको पढ़ सकते हो। अब यहाँ पर वेतनमान कितना मिलेगा? वेतन जो है यहाँ पर पे मैट्रिक्स लेवल आठ के हिसाब से मिलेगा। छब्बीस हज़ार तीन सौ आपका बेसिक रहेगा, उसके हिसाब से आपको सैलरी मिलने वाली है और पचासी हज़ार पाँच सौ रुपये तक आपके यहाँ पर ग्रोथ हो सकती है और इससे भी ज़्यादा तक जा सकती है। तो बेसिक छब्बीस हज़ार तीन सौ इसमें रहेगा। तो लेवल आठ में आती है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो थर्ड ग्रेड की ये पोस्ट है। और प्रोबेशन पीरियड में जो मासिक वेतन मिलेगा वो सरकार के द्वारा जो आदेश दिए जाएंगे उसके हिसाब से मिलेगा। अब क्या क्या पात्रता और शैक्षणिक योग्यता चाहिए आपको? सीनियर सेकेंडरी होनी चाहिए आपकी, मतलब बारहवीं पास होनी चाहिए फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी से और हॉर्टिकल्चर से, animal husbandry biology from the board of secondary education and Rajasthan और इट्स इक्विवेलेंट। और साथ में क्या होनी चाहिए, बारहवीं साइंस के साथ साथ आपका, आपके पास वन ईयर या टू ईयर का training of livestock assistant from an institute recognised by government of Rajasthan, मतलब बारहवीं आपकी साइंस से पास होनी चाहिए, उसके साथ साथ आपके पास एक या दो साल का लाइव Livestock Assistant का एक डिप्लोमा होता है, वो भी आपके पास होना चाहिए फॉर्म भरने के लिए। दूसरी इसमें शर्त रखी गई है working knowledge of Hindi written in Devanagari script and in, ये सभी के पास होगी, देवनागरी लिपि का आपको ज्ञान होना चाहिए। और जो है यहाँ पर ये दो योग्यता आपके पास हैं तो आप फॉर्म इसमें लगा सकते हो। तो सबसे बड़ी बात यह है कि आप बार साइंस, साइंस से पास होने चाहिए, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी या हॉर्टिकल्चर से, या एनिमल हस्बेंड्री हो आपके पास वो भी इसमें चल जाएगी, या फिर आपके पास और साथ में बारहवीं पास के साथ साथ साइंस से आपके पास एक या दो साल का डिप्लोमा भी होना ज़रूरी है, तभी आप फॉर्म भर पाओगे। तो ये इसकी जो है यहाँ पर शर्त रखी गई है। उसके बाद यहाँ पर जो है आप राष्ट्रीयता में पढ़ ही सकते हो और आयु आपकी यहाँ पर एक जनवरी 2023 तक 18 साल यहाँ पर आपकी पूरी हो जानी चाहिए। जितनी भी भर्ती आएंगी उनमें 18 साल एक जनवरी दो हज़ार तेईस तक ही मांगी जाएगी। मैंने पहले भी कई बार बताया है कि आयु आपकी एक जनवरी 2023 तक ही 18 साल होनी चाहिए, चाहे lab assistant भर्ती हो चाहे Livestock Assistant हो, और 40 वर्ष से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। तो ये आपकी जो है एज के बारे में यहाँ पर बताया गया है, एज आपकी जो है यहाँ पर 18 साल होनी चाहिए। उसके बाद मैं यहाँ पर बात करता हूँ अधिकतम आयु में तीन साल की यहाँ पर छूट दी जा सकती है, तो यहाँ पर तैंतालीस साल तक भी आपको मान लिया जाएगा। और कुछ कैटेगरियों में सामान्य वर्ग की महिलाओं के लिए पाँच साल की छूट मिल जाएगी एज में, तो चालीस से ऊपर पैंतालीस साल तक के भी यहाँ पर फॉर्म भर सकेंगे। अनुसूचित जाति S C S T O B C M B C के लिए दस साल की यहाँ पर छूट दी गई है। ई डब्ल्यू एस के लिए भी दस साल की छूट है उम्र में, पचास साल तक के भी यहाँ पर फॉर्म लगा सकते हैं।
तो यहाँ पर ये बहुत सारी छूट आपको दी गई है और यहाँ पर पेंशन भी यहाँ पर आप देख सकते हो, नए भर्ती या नियुक्त होने वाले कर्मचारियों के लिए नियमों के अनुसार अंशदायी पेंशन योजना लागू होगी। ये यहाँ पर पेंशन के बारे में बताया गया है। जैसे ही पेंशन के ऑर्डर हो जाएंगे उसके बाद जो है आपकी पेंशन के बारे में भी डिटेल से आने लग जाएगा। परीक्षा आपका चार जून को होगा, यहाँ पर बताया गया है। Lab Assistant का भी चार जून को है। अब यहाँ पर देखते हैं कि कौन सी परीक्षा जो है स्थगित की जाती है। कुछ समय बाद आपको जो है देखने को मिलने वाली है Lab Assistant की भर्ती। दो चार दिन के अंदर जो है आपको दो चार दिन या फिर दस पाँच दिन लग सकते हैं, आपको Lab Assistant की विज्ञप्ति मिल जाएगी। और उसमें भी जो है चार जून परीक्षा तिथि बताई गई थी, लेकिन दोनों परीक्षा तिथियों का टकराव हो रहा है, तो इसमें डेट आपकी चेंज होगी हंड्रेड परसेंट। तो यहाँ पर ये देख सकते हो आवेदन के बारे में बताया गया है। आप ई मित्र वाले पर जा कर के करवा सकते हो या फिर जो है खुद भी भर सकते हो। तो ये यहाँ पर जो है आपकी पूरी डिटेल इसमें बताई गई है। आपको डिस्क्रिप्शन में Rajasthan institute की लिंक मिल जाएगी। Rajasthan institute app है अपना, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो। और जो है Livestock Assistant के लिए आपके लिए जो है कोर्स भी लॉन्च करने वाले हैं। जीके, यदि इसमें जीके का जो है सिलेबस है, राजस्थान जीके इसमें आती है, तो आपको राजस्थान जीके के लिए अलग से वीडियोज़ जो है उस कोर्स में उपलब्ध कराए जाएंगे। तो आशा करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। जय हिंद, जय भारत।